आपने कलर्स अगरबत्ती के बारे में कहीं ना कहीं सुना भी होगा और देखा भी होगा, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग करते हुए या फिर किसी शॉप के पास या फिर और कहीं आपने देखा होगा। जैसा कि कुछ कलर अगरबत्तियां मैं सामने रखा हुआ हूं, तो आज के इस वीडियो में इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे कि किस तरीके से आप जो है कलर इंसेंस, जो कि डिफरेंट कलर में होती हैं, बहुत सारी अलग अलग कलर्स में तैयार होती हैं, वो कैसे और किस तरीके से तैयार होती हैं और किस तरीके का जो पाउडर उसमें यूज़ होता है, क्या उसमें फार्मूलेशन होगी, किस तरीके से हम उसे तैयार कर सकते हैं और वो कौन सी पाउडर है जिससे ये कलर अगरबत्तियाँ बनती है और कलर अगरबत्ती बनाने के लिए क्या क्या उसमें ऐड करना होता है हमको, उन सारी चीज़ों के बारे में आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो Hello friends, मैं हूं Manish और कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे से होंगे। और टॉपिक में जाने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट, अगर आप हमारे channel को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि agarbatti business से रिलेटेड ऐसी कुछ इन्फॉर्मेशन आपको देते रहता हूं जो कि आपके बिजनेस के लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे। और जो है बात करेंगे इस वीडियो में कि कौन-कौन से रॉ मटेरियल्स का यूज़ करके जो है हम कलर बत्तियाँ तैयार कर सकते हैं और क्या उसमें फार्मूलेशन होगी, किस किस रेशियो में उसे हम यूज़ करेंगे, वो सारे चीज़ों के बारे में इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो आप पूरा ज़रूर देखें। तो सबसे पहले पाउडर्स के बारे में जानते हैं कि कौन से पाउडर का यूज़ करके जो है कलर अगरबत्तियाँ तैयार होती हैं। जैसा कि सामने देख रहे हैं, ये है T1 Powder, जिसका एक और नाम है वो है अकेसिया डस्ट, जो कि वियतनाम बेस्ड होती है, मतलब वियतनाम से ये बनती है। दरअसल ये जो वुड पाउडर्स जो है वो एक तरह की पेड़ की जो है वो छाल से बनी हुई पाउडर है और इनका नाम जो है T1 के नाम से आप जानते होंगे या फिर कहीं आपने सुना ही होगा। और जो कलर्स अगरबत्ती में यूज़ होती है वो है T1 Powder, मतलब T1 wood dust उनका नाम है। और ये जो है जलने में काफ़ी सहायक होती है, मतलब इसकी जो बर्निंग क्षमता होती है वो काफ़ी तेज़ होती है। जिस तरीके से हम एक एग्जांपल में आपको बताता हूँ, जिस तरीके से हम चारकोल का यूज़ करते हैं बर्निंग के लिए, मतलब उसमें जलने की जो कार्बनिक क्षमता होती है, जो कार्बन होती है, वो काफ़ी ज़्यादा होती है चारकोल की, इसलिए जो है हम ब्लैक बत्ती में चारकोल का यूज़ ज़्यादा होता है। उसी तरीके से ये वाइट जो पाउडर है उसमें भी जलने की क्षमता काफ़ी होती है। और ये पाउडर ऐसा है कि आप जो भी कलर इसमें ऐड करोगे वो उसी कलर की वो तैयार हो जाती है, जिसकी वजह से ये पाउडर जो है कलर अगरबत्ती बनाने के लिए यूज़ में लाई जाती है। जैसा कि आप देखोगे तो ये है T1 wood dust. नाम आप याद रखिए, अगर आप इसके बारे में ज़्यादा कुछ आपको नॉलेज नहीं है तो आप कहीं भी T1 के नाम से आप ऑर्डर करोगे तो आपको ईज़िली ये अवेलेबल हो जाएगा। उसके बारे में आगे हम बात करेंगे। और ये पाउडर दरअसल जिस टाइप का हमारा वुड पाउडर होता है जो कि अगरबत्तियों के लिए हम यूज़ करते हैं ब्लैक अगरबत्ती के लिए, उसी टाइप की ये पाउडर होती है। उसके बाद हम बात करेंगे कि कलर अगरबत्ती बनाने के लिए T1 Powder का ही क्यों यूज़ किया जाता है, कोई दूसरी पाउडर का यूज़ क्यों नहीं करते, उसके बारे में थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन आपको दे देता हूँ। T1 Powder जो होता है वो हमारी अगरबत्तियाँ जलने के लिए काफ़ी सक्षम होती है। मतलब T1 Powder में कोई भी आप अगरबत्ती तैयार कीजिए तो वो जलने के लिए काफ़ी तेज़ होती है, मतलब बर्निंग प्रॉब्लम उसमें नहीं आती। और दूसरी चीज़ जो कि डिपिंग रेशियो होती है, और डिपिंग करने के बाद इसमें थोड़ा इफ़ेक्ट पड़ता है कलर के ऊपर, और जो है रेशियो भी इसमें मैक्सिमम आता है, जितना होना चाहिए 300 या फिर 350 इसके आसपास ही इसका डिपिंग रेशियो आता है। वो आपके ऊपर डिपेंड होगा कि आप किस तरीके की मोटाई में आप इसे तैयार कर रहे हैं। और तीसरी चीज़ जो कि इसका फ्रेगनेंस होता है, वो फ्रेगनेंस जो है काफ़ी बूस्टिंग में होगा। अगर कोई वुड पाउडर से आप कलर अगरबत्ती तैयार करोगे तो फ्रेगनेंस नहीं दे पाएगा। सबसे बड़ी बात तो वो डिपिंग करने के बाद वो पूरी काली हो जाएगी, मतलब कोई भी कलर आप उसमें ऐड करके बनाइए वो कलर जो है काली हो जाएगी पूरी की पूरी। लेकिन T1 Powder में ऐसा नहीं होता। जैसा कि एक अगरबत्ती मैं दिखाता हूँ, जैसा कि ये येलो कलर में अगरबत्ती तैयार हुई है और ये इसी पाउडर से जो है मैंने तैयार किया है, तो इसमें कुछ ज़्यादा इफेक्ट नहीं होता। अगर आप इसे डिपिंग करोगे तो डिपिंग करने के समय ये थोड़ा सा कलर जो है 10% इसमें ग्लो कम होगा, मतलब जैसा लाइट अभी दिख रहा है उससे थोड़ा सा ये 10% नीचे गिर जाता है, इससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं होता और कलर में कोई चेंज नहीं होगा, खाली 10 से 5% वो कलर जो है नीचे की तरफ आ जाता है, मतलब थोड़ा सा फीका दिखने लगेगा, बट कलर चेंज नहीं होगा। ये इसकी T1 Powder की खासियत है, इसकी वजह से जो है T1 Powder से ही कलर अगरबत्तियाँ तैयार करते हैं। तो ये सब चीज़ तो आपको बिल्कुल समझ में आ गया होगा। अब जो है उसके बाद हम बात करते हैं इसके फार्मूलेशन के बारे में कि कौन-कौन सा पाउडर को हमें कितने कितने रेशियो में ऐड करना है। तो सबसे पहले T1 Powder जिसके बारे में आपको मैं बता दिया हूँ, और उसके बाद आपको ग्वारगम इसमें लेना होगा, और जो कलर जो कलर इसमें लगी हुई है, चाहे वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कलर्स में आते हैं, वो है हमारा पिगमेंट कलर। अब पिगमेंट कलर होता क्या है, वो कलर जो कि आप स्टिक के नीचे में, कोई भी अगरबत्ती में आप स्टिक के नीचे कलर करते हो उसे पिगमेंट कलर कहा जाता है। तो वो कलर आपको लेना होगा। और उसके बाद आपको पोटेशियम नाइट्रेट जो कि लेना होगा बर्निंग के लिए, और पोटेशियम नाइट्रेट के बाद इसमें कूपम आप ऐड करना चाहो तो ऐड कर सकते हो, अदरवाइज़ क्वालिटी आपको अच्छी चाहिए तो आप ऐड कर लीजिए, अगर नॉर्मल में बनाना होगा तो कोई दिक्कत नहीं है, वो आपके ऊपर है।
अब रेशियो मैं आपको बता देता हूँ, वन के जी आपको T1 लेना है, T1 Powder, और उसके बाद लेना है आपको ग्वारगम। ग्वारगम हंड्रेड ग्राम आपको लेना होगा। हंड्रेड ग्राम आपके लिए हंड्रेड ग्राम वन के जी रेशियो में काफ़ी अच्छा होगा। हंड्रेड ग्राम आप लीजिए। कहीं कहीं जोस पाउडर का भी यूज़ होता है, अगर जोस पाउडर आप यूज़ करना चाहो तो यूज़ कर सकते हो आप, फिफ्टी फिफ्टी आप जोस पाउडर ऐड कर सकते हो। मतलब हंड्रेड का हमारा ग्वारगम यूज़ करना होता है, लेकिन अगर आप जोस पाउडर ऐड करना चाहो तो फिफ्टी ग्राम आप जोस पाउडर ऐड कीजिए और फिफ्टी ग्राम आपका ग्वारगम ऐड होगा। हंड्रेड ग्राम उसमें भी हो जाएगा, बट उसमें डिपिंग रेशियो का इफेक्ट थोड़ा सा पड़ता है, वो आपके ऊपर है। अगर डिपिंग रेशियो आप मैनेज कर सकते हो तो आप ऐड कीजिए, जोस पाउडर में काफ़ी अच्छा और क्वालिटी उसमें तैयार होगी। और नहीं करना चाहते तो ग्वारगम में बनाइए हंड्रेड ग्राम में, वो भी क्वालिटी अच्छी होगी। और उसके बाद जो है हमारा पोटेशियम नाइट्रेट, पोटेशियम नाइट्रेट आपको 50 ग्राम देना होगा। 50 ग्राम आपके लिए काफ़ी होगा। और इसमें ऐसे तो बर्निंग प्रॉब्लम आएगी नहीं, अगर पाउडर की क्वालिटी आपकी ख़राब होगी तभी इसमें बर्निंग प्रॉब्लम आ सकती है, ऐसे अदरवाइज़ इसमें बर्निंग प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन अगर आप अपने से अगर खुद से डालोगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, तो आप इसमें ऐड कर सकते हो, कोई ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता। पोटेशियम नाइट्रेट आपको सेवेंटी एटी रुपीज़ के जी के आसपास आपको मिल जाएगी। और उसके बाद है हमारा पिगमेंट कलर, जो कि स्टिक के ऊपर कलर जो है लगता है। और पिगमेंट कलर आपको पाउडर में 20 ग्राम एवरेज आपको देना होगा। और ये तीनों पाउडर ऐड करने के बाद हमारा T1 Powder और ग्वारगम पाउडर और ये पिगमेंट कलर, ये तीनों पाउडर को आपको मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद अच्छे से आप मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद ही आप उसमें पानी ऐड कीजिए। पानी मिनिमम आप डाल सकते हो उसमें 800 ग्राम मिनिमम, 800 से लेके 1000 मतलब वन लीटर के आसपास आप डाल सकते हो। इतना पानी आपके लिए काफ़ी होगा। और मिक्स करने के बाद आप अपने मशीन में आप तैयार कर सकते हैं। और मशीन में तैयार करने के बाद आपकी अगरबत्तियाँ इस तरीके से जो है तैयार होगी। जैसा कि कुछ कलर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये हो गया हमारा येलो और ये हो गया ऑरेंज कलर और नॉर्मल ग्रीन कलर में है। उसके बाद जो है हमारा है वाइट कलर, जो कि नेचुरल में है। और ये वाइट कलर जो कि जिस टाइप का आपका पाउडर का कलर होगा ये उसी टाइप में तैयार होगी और इसमें किसी टाइप का कलर जो है ऐड करना नहीं होता। और आपने ब्राउन अगरबत्ती के बारे में सुना होगा, जो कि ब्राउन अगरबत्ती यही अगरबत्ती होती है। एक्चुअल में ये जो है रॉ बनने के बाद वाइट होती है और डिपिंग करने के बाद ये ब्राउन शेप में आ जाती है। जैसा कुछ एग्जांपल मैं दिखाता हूँ, ये इसी टाइप की जो है अगरबत्तियां हैं जो कि डीप करने के बाद ये ब्राउन शेप में आ गई है। और ब्राउन अगरबत्ती जो है काफ़ी चलती है मार्केट में, काफ़ी इसकी डिमांड होती है और जो है काफ़ी लोग इसे यूज़ करते हैं। तो अगर आप कलर अगरबत्ती नहीं बनाना चाहते तो ब्राउन शेप में आप, ब्राउन कलर में आप तैयार कर सकते हैं, वाइट में, नेचुरल में। और आपको कलर अगरबत्ती तैयार करनी होती है तो कलर आप पिगमेंट कलर यूज़ कीजिए, जो कि स्टिक के नीचे जो कलर यूज़ होती है वही कलर को पिगमेंट कलर कहा जाता है। आपके जानकारी के लिए मैं बता दूं, उसी कलर को ही पिगमेंट कलर कहा जाता है, उसका आप यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद एक होती है मेटेलिक अगरबत्ती, वो मेटेलिक अगरबत्ती के बारे में और कभी हम जो है बात करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि कलर अगरबत्ती के बारे में आपको पूरा प्रोसेस और फार्मूलेशन समझ में आ गया होगा। और उसके बाद जो है काफ़ी लोगों का मेरे नंबर का जो है रिक्वायरमेंट था कि आप नंबर आपका दीजिए, तो इस वीडियो में आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा नंबर अवेलेबल हो जाएगा। आपकी जैसी जो भी रिक्वायरमेंट है, जो भी आपका क्वेश्चन है, वो आप नंबर के थ्रू पूछ सकते हैं या फिर मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और मिलते हैं अगले कुछ नए टॉपिक्स में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।